Good morning students, today we are going to start English grammar book, class 5. Now we will read chapter number 2, class 5, identify yourself not others. आप खुद को पहचानी दूसरों को नहीं. तो चली एक छोटी से स्टोरी है, इसको रीड करते हैं, काफी इंट्रस्टिंग स्टोरी है. Long, long ago, बहुत समय पहले की बात है, दियन दीव आप काइन हामेट on the bank of a river, और नदी की किनारे एक दयालू, रिशी रहते थे. हमेट का मीनिंग होता है, रिशी, bank of river, means की नदी के किनारे. His name was Haridatta, और उनका नाम Haridatta था. He had many disciples और उनके बहुत सारे शीष्य थे. Disciples means शीष्य. He taught many things to his disciples और जो रिशी थे, वो बहुती दयालू थे और इसी के सार अपने सिश्यों को धीर सारी चीजें सिखाते थे. He was very kind Harid, जैसे की वो बहुत दयालू थे, अभी बताया. He loved not only human beings, वो सिर्फ ना ही वेक्टियों से प्यार करते थे, but also the birds and animals, वो इंसानों के साथ साथ पक्षियों और जानवरों से भी बहुत अधिक प्रेम करते थे. All the animals live friendly. और जितने भी बत्सु बच्षी थे, वो बड़े प्रेम से रहते थे. The lion and the cow live together. और जो शीर और गाय थे एक साथ रहते थे. उनमें इतना प्रेम था कि ये सबी एक साथ रहते थे बिना एक गुसरे को नुक्सान पहुँचाए. No one harmed another. The hermit and his disciples used to go to take bath in the nearby river every day. और जो रिशी थे और जो उनके सिस्से थे, वो रोज देली नदी में नहाने के लिए जाते थे, जो की उनके पास में थी. One morning और एक दिन सुबा, the hermit was taking bath in the river और जो hermit था, जो रिशी थे, वो river में नहा रहे थे. He saw a scorpion और उन्होंने एक बिच्चु को देखा, scorpion means बिच्चु, in a helpless condition in the water. और जो scorpion था, वोई helpless condition में था, the scorpion was floating in the river और जो scorpion था, पानी के उपर तहर रहा था. It seemed that the scorpion was about to drown और उनको लग रहा था कि कहीं ये बिच्चु डूब ना जाए. The kind-hearted hermit thought to save the scorpion और जो दयालू रिशी थे, उन्होंने उस बिच्चु को बचानी के लिए सोचा, क्योंकि वो बहुती जादा दयालू थे. और वो सभी पश्चु पक्षियों से प्रेम करते थे. Thinking it for a moment, और कुछ पल है सोचते हुए, he took the scorpion in his hand और उस scorpion को उन्होंने अपने हाथों में उठा लिया. But the scorpion stung his finger. Stung means होता है डंक मारना. और जैसे ही रिषी ने अपने हाथों में उस बिच्चु को उठाया, उसने वैसे ही उनकी finger में डंक मार दिया. He cried with pain and drawn the creature into the water और जब उन्हों डंक लगा तो क्या हुआ, बहुत तीस से pain हुआ, उन्होंने चिलाते हुए, उस creature को पानी में ही छोड़ दिया. He again tried to take it out और फिर से जो हम में था, उन्होंने फिर से scorpion को पानी से बहार निकालने की कोशिश की. But caught even a sharpener sting this time और जो उसका डंक था, बहुत ही नुकीला था, the scorpion was again back into the water और जो scorpion था, उसने दूसरी बार भी हमिट को हाम पुचाया, दूसरी बार भी डंक मारा उसके बाद फिर से वो पानी में कूद गया. The humming did not stop और जो रिशी थे, उन्होंने उसकी help करने से रुके नहीं, not caring for the sting and the pain और उन्होंने अपने डंक की और उससे भरे दर्द की परवा ना करते हुए भी, He third time attempt to take the scorpion in his hand और उन्होंने तीसरी बार भी बिच्चु को बचाने की कोशिश की, उन्होंने उसको अपने हाथ पर लिया and got it out successfully और उन्होंने तीसरी बारी में बिच्चु को पानी से बहार निकाल दिया. He then put it on a dry land और उन्होंने बिच्चु को एक सूखे स्थान पर रख दिया. All his disciples were watching this incident from nearby और उनके जितनी भी सिशे थे, इस घटना को पास में बैठ कर देख रहे थे. One of disciples was Govinda. उन्हों में से एक जो सिशे था उसका नाम Govinda है. He was greatly puzzled और वो बहुँ जादा puzzled हो गया because of the hermit's action. उन्हेंने शादू के जो action था उन्हें देखकर वो बहुँ जादा puzzled हो गया. He saluted the hermit and said और उसने गुरु जी को प्रणाम किया और गुरु जी से कहा ओ holy man, why did you save the weak scorpion when it sting you again and again? और जो Govinda नाम का सिशे था उसने अपनी गुरु जी से पूछा कि आप इस बिच्चु को बार बार क्यूं बचा रहे हैं? जबकि आप जितनी बार भी उसे बचाते हैं, ये आपको बार बार डंग मारता है. और जो रिशी थे, वो मुस्कुराते हुए बोले, My son, listen, मेरे बच्चे सुनो, the scorpion stung me, it was its habit, और जो scorpion था, उसकी डंग मारने की आदत है. I saved it, it was my habit, और मैंने उसे बचाया, क्योंकि किसी की भी जान बचाना मेरी habit है. We should try to do good, even to those who do bad to us. हमें सब के लिए अच्छा ही करना चाहिए, अगर कोई हमारे लिए बुरा हो, तब भी. Only by love and kindness can we win over others, hearted breeds, haters. और अगर हम इस तरीके से करेंगे लोगों के साथ दयालूता दिखाएंगे, तो हम किसी भी नफरत करने वाले व्यक्ति का भी दिल जीद सकते हैं. Listening to the answer of हमेंड और अपने गुरु जी की बात को सुनकर, all disciples were surprised very much. और जितने भी सिशे थे, इस बात को सुनकर बहुत ही जादा आज शेरे चकित हुए, the disciples learned a new lesson, और जो उनके जितने भी सिशे थे, उन्होंने आज एक नया लेसन सीखा था, नई बात सीखी थी from their teacher's words, और उन्हें अपने गुरु जी से ये सीखा, they promise to remember these words, और उन्होंने अपने गुरु जी से promise किया, कि हम आपके ये वचन हमेशा याद रखेंगे, तो इस कहानी से हमें क्या सिख्षा मिलती है, अगर कोई आपके लिए बुरा भी करता है, तब भी हमें उसके लिए अच्छा ही करना है, और आप अच्छाई की रास्ते पे चल कर, आप उसके लिए अपने दिल में जगा बना सकते हैं,